नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chsl 2019 के सभी शिफ्ट में पूछे गए simplification के क्वेश्चंस की। हमने ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स कर लिए हैं एक्सेप्ट अ फ्यू टॉपिक्स, जैसे कि परसेंटेज, डीआई और आपका एवरेज। ये तीन टॉपिक नहीं हुआ है, इसके बाद यही तीन टॉपिक बचेंगे और ये भी जल्दी ख़त्म कर लेंगे। बाकी सारे topics important topics like algebra, geometry, mensuration, trigonometry, time and work, percent, profit and loss, C I S I और आपकी कई सारे, मतलब जितने टॉपिक्स होते हैं लगभग सारे करवा दिए हैं, बस ये तीन टॉपिक बच रहे हैं। ठीक है, तो I hope आपको ये भी बहुत जल्द मैं प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी अगर चैनल पे नहीं होना सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को आपको लाइक करना ही करना है, क्योंकि अगर आप लाइक करते हो तो मोटिवेशन मिलता है, बाकी उससे कोई मेरा ऐसे फ़ायदा नहीं है। बस ये है कि जब लाइक आप करते हो तो लगता है कि हाँ आपको अगर फ़ायदा हो रहा है तो आप वो पसंद भी कर रहे हो काम, और मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है ना। बाकी अगर नहीं पसंद आता तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि क्या चीज़ हम इंप्रूव कर सकते हो, और डिसलाइक भी कर सकते हो। ठीक है, तो उसका मतलब मैं सम्मान करता हूँ अगर आप डिसलाइक करते हो, बस रीज़न दे देना कि मैं कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, क्या चीज़ आपको नहीं पसंद आई। ठीक है, और बाकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उधर मैंने जो चैप्टर कराए हैं लगभग पीडीएफ दे दी है, और पीडीएफ आप लोगों ने बनाई उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग भी मदद कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लीजिएगा क्वेश्चंस का, जब क्वेश्चंस आते हैं स्क्रीनशॉट लेके उसका पीडीएफ कन्वर्ट करके मुझे टेलीग्राम पे भेज देंगे तो मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा और भाइयों का भला हो जाएगा। जैसे आपके लिए किसी ने दस टॉपिक बनाया तो आपने एक टॉपिक बना दो, ऐसे एक एक टॉपिक सारे लोग बना देंगे तो फ़ायदा हो जाएगा, है ना, सबका फ़ायदा हो जाएगा, मेरा भी टाइम लॉस नहीं होगा। तो अगर आपको आप पीडीएफ बनाते हैं तो आप मुझे इधर भेज सकते हैं, एट द रेट लगाइएगा R O T R I P, ये सर्च करेंगे टेलीग्राम पे मैं मिल जाऊंगा, उधर मैसेज कर दीजिएगा, मैं सीधे टेलीग्राम पे आपके नाम सहित पोस्ट कर दूंगा। ठीक है, तो उससे आपका हेल्प हो जाएगा और सारे लोग ये करेंगे तो हेल्प हो जाएगी। जैसे कोई किसी टॉपिक का बना ले, कोई किसी टॉपिक का बना ले, और ये सारे टॉपिक वाइज जो सोल्यूशंस है ये आपको किधर मिलेंगे, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे, SSC CHSL 2019-20 topic wise solve papers के नाम से प्लेलिस्ट है, वो देख सकते हैं। और जो लोग ये प्लेलिस्ट कंप्लीट कर ले रहे हैं तो वो सीपीओ के पेपर्स देख के जाएंगे टॉपिक वाइज, और सीएचएसएल के भी टॉपिक वाइज, cgl मेंस का जो अभी रिसेंट के तीन पेपर हुए थे वो भी देख लेना, क्योंकि ये सारे हूबहू क्वेश्चन, डिट्टो क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे आपके एग्जाम में। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, जिनका सीएचएसएल का एग्जाम आने वाले बारह अप्रैल या चौदह अप्रैल जब से है, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये सारे क्वेश्चंस अगर आते हैं, अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपका अच्छा पचास में पचास आ जाएगा। ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल से ज़रूर मतलब जुड़ जाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, इसमें कुछ समझाना तो है नहीं ऐसे, मैं आपको कैलकुलेशन की ट्रिक बताऊंगा कहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, कैसे कैलकुलेटर का बिना यूज़ किए हुए, क्योंकि कैलकुलेटर तो वहाँ ले नहीं जाना होता, तो कैलकुलेशन स्पीड की कोई स्पेशल ट्रिक नहीं होती, जितनी प्रैक्टिस रहेगी उतने सही रहेगा। अब देखो यहाँ पे simplification में सीधे सीधे आपको क्या सॉल्व करना है, बोर्ड मास, बोर्ड मास लगाना है। बोर्ड मास का फार्मूला होता है ब्रैकेट Of, division, multiply, addition और सब्ट्रैक्शन। यानी पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट में सबसे पहले स्मॉल, फिर करली, फिर बिग ब्रैकेट, और अगर लाइन वाला है तो वो ऑफ का मतलब होता है जहाँ पे कोई साइन नहीं लगा होता है, इंटू जिसको बोलते हैं, डिवीजन ये होता है, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, ये चीज़ें आपको यूज करनी होती है। अब यहाँ पे सबसे पहले छोटा ब्रैकेट देखेंगे क्योंकि लाइन ब्रैकेट है नहीं, छोटा ब्रैकेट यहाँ पे दिख गया। अब आपको पता है छोटे ब्रैकेट में सबसे पहले क्या करेंगे, आपको डिवीजन देखना है, जो डिवीजन दिख नहीं रहे तो मल्टीप्लिकेशन पे आएंगे। मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस तैंतीस में से घटेगा कितना हो जाएगा बारह, यानी इक्कीस तैंतीस में से घटेगा कितना हो जाएगा बारह, यानी इसकी वैल्यू हो गई बारह। नौ अट्ठे बहत्तर प्लस बारह, ये दोनों जुड़ के चौरासी, चौरासी मतलब इस ब्रैकेट की पूरे की वैल्यू हो गई चौरासी। चौरासी नवासी में से घटेगा पाँच, यानी इस पूरे बिग ब्रैकेट की वैल्यू हो गई पाँच, यानी इतने की वैल्यू हो गई पाँच। पाँच से नब्बे में डिवाइड करेंगे अट्ठारह प्लस माइनस पंद्रह, यानी कि अट्ठारह में से पंद्रह घटाना है, आंसर तीन हो गया। समझ आ गया? तो आपको बस जो दिया गया वो डिट्टो मतलब करते जाना है, आपका आंसर आ जाएगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लो, यहाँ पे भी वैल्यू फाइंड करनी है। आप ब्रैकेट में आएंगे, सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट देखेंगे, तेरह में से पाँच, यहाँ पे क्या करेंगे सबसे पहले मल्टीप्लाई, पाँच से अगर ढाई में गुणा करेंगे तो साढ़े बारह, साढ़े बारह तेरह में से घटेगा zero point five, zero point five इधर आ गया, प्लस ये लिखा हुआ सात दशमलव पाँच गुणे आठ। अब अगर ऐसे समझ आ रहा है तो आठ सत्ते छप्पन और आठ गुणे जीरो पॉइंट फाइव चार होता है, छप्पन चार साठ, ऐसे भी कर सकते हैं। या आप साढ़े सात को लिख लो पंद्रह बटे दो, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस का आधा साठ, यानी हो गया साठ, साठ प्लस जीरो पॉइंट फाइव साठ दशमलव पाँच, यानी इतने की वैल्यू हो गई साठ दशमलव पाँच। अब साठ दशमलव पाँच अगर तिरसठ में से घटेगा तो कितना आएगा टू पॉइंट फाइव, यानी ये हो गया टू पॉइंट फाइव, इतने की वैल्यू हो गई टू पॉइंट फाइव। आपको पता है टू पॉइंट फाइव से डिवाइड किस में करना है, टू पॉइंट टू फाइव में। आपको पता है पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस, यानी इसकी वैल्यू हो जाएगी zero point nine, zero point nine ये हो गया इतने की वैल्यू, यानी इतने की वैल्यू हो गई zero point nine, zero point nine two point one में जुड़ेगा तीन, आपका आंसर आ जाएगा। समझ आ गया? तो आपको ऐसे करना है, ऐसे नहीं कि एक एक लाइन लिखते जा रहे हैं बराबर के नीचे बराबर, बराबर के नीचे बराबर बराबर, तब छः महीने लगेंगे। अब अगर छः महीने आपके पास हैं तो करना, अदरवाइज ऐसे मैं जैसे करवा रहा हूँ, और मैं यहाँ पे तेज़ इस वजह से करवा रहा हूँ ताकि आपका दिमाग तेज़ काम करे, नहीं तो कुंद दिमाग आपका जो है वो काम करेगा नहीं अगर मैं धीरे धीरे पढ़ाऊँगा। यही सबसे बड़ी गलती करते हैं, जब simplification आपको पढ़ा रहे हैं टीचर उसके बाद भी समय ले रहे हैं, तो आपका दिमाग कैसे काम करेगा। अगर वो आपको दस मिनट में एक क्वेश्चन करवा रहे हैं तो फिर वो आपको मतलब आपको कैसे, एक चीज़ बताओ, अगर कोई टीचर एक घंटे की वीडियो लेके आता है उसमें दस क्वेश्चन करवाता है, छः मिनट एक क्वेश्चन का पढ़ा, आप एक चीज़ दिमाग में थोड़ा सा अगर ये मंद दिमाग आपका काम करेगा उसको लगाना, और आप एक चीज़ बताना कि छः मिनट में एक क्वेश्चन करवा रहे हैं, आप भी रिलैक्स होके कर रहे हो, आपकी स्पीड बढ़ेगी? कभी नहीं बढ़ेगी। ऐसा नहीं होता। देखो आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर वो साठ मिनट में साठ क्वेश्चन करवाएगा तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि तब आप भी कोशिश करोगे, आपका जो दिमाग है आप अगर उस पर प्रेशर डालोगे कि भैया साठ मिनट में साठ क्वेश्चन करना तभी वो कर पाएगा। अगर आप ये मान के शुरू में चलोगे कि भैया मुझसे साठ मिनट में साठ क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, मैं तो कहता हूँ तीस मिनट में भी साठ क्वेश्चन होते हैं, बिल्कुल होते हैं, क्यों नहीं होते। तीस मिनट में पूरा, मुझे याद है कि मैं जब आया था तभी मुझे एक घंटे पंद्रह मिनट भी प्री के लिए कम पड़ते थे, आज मैं उनतीस तीस मिनट में कर देता हूँ।
और ये विश्वास नहीं होगा तो बहुत लोग हैं जो बता सकते हैं आपको, उनतीस से तीस मिनट मुझे लगता है प्री का पेपर करने में। मैथ्स मुश्किल से सात मिनट, छः मिनट, पाँच, सी एच एस एल वगैरह के तो बहुत आसान पेपर होते हैं। और आपने ये देखा होगा, मैं ये नहीं कह रहा कोई जादू है या मैंने ट्रिक पढ़ी है, इतनी प्रैक्टिस कर ली, इतना मतलब अपने दिमाग को फोर्स कर लिया, भाई ऐसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है, तो वो करने लग गया। अगर आप ये फोर्स नहीं करोगे तो आपका दिमाग आने वाले पच्चीस सालों तक केवल ट्रिक की वीडियो देखता रहेगा, कर कुछ नहीं पाओगे। तो आपको खुद ही टारगेट मतलब सेट करना है कि इतने टाइम में मुझे इतने क्वेश्चन करने ही करने हैं, फिर आपका माइंड उसी हिसाब से कैलकुलेशन करेगा और जब कैलकुलेशन सही होने लग जाएगा तो आपकी स्पीड खुद ब खुद बढ़ने लग जाएगी। जैसे अभी है नाइन एट जा सेवेंटी टू, अब मान लो नाइन नाइन जा पूछा जा रहा है, एट्टी वन आपके दिमाग में एक बार नहीं आ रहा है, नाइन थर्टीन जा पूछा जा रहा है, तो वन हंड्रेड एंड सेवनटीन अगर आपके दिमाग में नहीं आ रहा है, इसका मतलब ऐसा है कि आप अपने दिमाग पे पूरी तरह से विश्वास नहीं कर पा रहे हो। आप दो बार पढ़ते हो, एक बार नाइन का मल्टीप्लाई करते हो, नाइन टेन जा नाइन्टी और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन जोड़ के हंड्रेड सेवनटीन कर रहे हो, एक बार थर्टीन नाइन जा वन हंड्रेड सेवनटीन उसको मैच कर रहे हो, फिर आपको लग रहा है सही। तो ये पता है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है, मतलब कॉन्फिडेंस की कमी, कॉन्फिडेंस की कमी जब तक रहेगी तब तक आपकी स्पीड कभी नहीं बढ़ सकती। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलो ये प्रश्न देखो, ब्रैकेट दिखा, स्मॉल ब्रैकेट कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है दो चीज़ें माइनस में है, तो माइनस वाली चीज़ें जुड़ेंगी ही जुड़ेंगी आपस में, क्योंकि माइनस एक्स माइनस वाई का मतलब होता है माइनस में एक्स प्लस वाई। ठीक है, तो minus five point four minus three point five यानी कि ये दोनों जुड़ के माइनस एट पॉइंट नाइन हो गया, राइट। अब माइनस एट पॉइंट नाइन के आगे क्या लिखा है, seven point one, seven point one में से एट पॉइंट नाइन घटेगा वन पॉइंट एट, चूँकि एट पॉइंट नाइन के बड़ा है और इसके आगे निगेटिव है तो ये निगेटिव हो जाएगा। आपको पता है यहाँ भी निगेटिव है, यानी कि ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, यानी आपका ये बच रहा है two point three minus three point two, और इसकी वैल्यू कितनी आई थी आपने अभी देखा कितनी आई थी, अरे ये देखो 8.9 हुआ था माइनस का, ये मतलब 1.8 यानी ये प्लस 1.8 आया था। अब आपको दिख रहा है ये माइनस में है, ये दोनों प्लस में है तो ये दोनों जुड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट तेईस अट्ठारह इकतालीस, यानी कि चार दशमलव एक बच रहा है, में से तीन दशमलव दो घटाएंगे कितना आ जाएगा, इकतालीस माइनस बत्तीस नौ, यानी ये जीरो पॉइंट नाइन इसकी वैल्यू होगी, और जीरो पॉइंट नाइन में से जीरो पॉइंट नाइन घटाओगे तो आंसर जीरो हो जाएगा। आपको ऐसे समझना पड़ेगा इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट नाइन, ये घटाएंगे जीरो हो जाएगा, राइट। अब इतना बड़ा क्वेश्चन दिखा आपको लगा आपसे तो ये होगा नहीं, क्योंकि मतलब होगा भी तो टाइम टेकिंग है, बिल्कुल टाइम टेकिंग नहीं है। आपको सबसे पहले ब्रेकेट देख रहे हैं, ब्रेकेट दिखा, यहाँ पे ब्रेकेट है, यहाँ पे ब्रेकेट है, बीच में ऑफ लगा है, ए बराबर इतना दिया गया है, ए की पहले वैल्यू निकालो। आपको पता है पहले ब्रेकेट सॉल्व करना होता है, ब्रेकेट में आओगे स्मॉल ब्रेकेट कहाँ पे दिख रहा है, स्मॉल ब्रेकेट यहाँ पे तीन बटे चार धन दो बटे तीन, हर बराबर नहीं है तो आपके दिमाग में एक ही चीज़ आनी चाहिए, तीन तीन नौ, चार दूनी आठ, नौ आठ सत्रह बटे बारह ये लिखा हुआ है, सत्रह बटे बारह का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, यानी सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, बारह का एक सौ चौवालीस, ठीक है। अब ये आगे डिवाइड लिखा हुआ है, यानी कि दो सौ नवासी बटे सोलह में इससे डिवाइड करना है, यानी ये डिवाइड वाला जो है इसको गुणे में बदल देंगे, एक सौ चौवालीस बटे दो सौ नवासी लिख देंगे। दो सौ नवासी दो सौ नवासी कट गया, सोलह से एक सौ चौवालीस कटेगा नौ, यानी इस ब्रैकेट की वैल्यू हो गई नौ, तो ये ब्रैकेट खत्म, इसकी वैल्यू नौ हो गई। अब दूसरा वाला ब्रैकेट ऐसे सॉल्व कर लो। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे ऑफ भी दिख रहा है, डिवीजन भी दिख रहा है। आपने पढ़ा है बोर्ड मास में ब्रैकेट, पहले ब्रैकेट में आते हैं फिर ऑफ सॉल्व करते हैं। ऑफ सॉल्व करोगे तो ये लिखा हुआ है तीन बटे सात, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, पाँच चौको बीस एक इक्कीस बटे पाँच, इक्कीस बटे पाँच सात या इक्कीस, यानी तीन गुणे तीन नौ बटे पाँच, यानी इसकी वैल्यू लिखी है नौ बटे पाँच, नौ बटे पाँच, यानी काट दो सब कुछ खत्म हो गया, ये नौ बटे पाँच हो गया।
नौ बटे पाँच में डिवाइड किससे करना है, अट्ठारह बटे पच्चीस। डिवाइड मतलब होता है पलट के गुणा, यानी कि पच्चीस बटे अट्ठारह से गुणा कर दो, और माई प्लस सत्रह बटे चौबीस लिखा हुआ है, ठीक है। ऑफ लगा है, इसका मतलब आगे सॉल्व करेंगे। पाँच से पच्चीस कटा पाँच, नौ दूनी अठारह, यानी पाँच बटे दो लिखा हुआ है, प्लस सत्रह बटे चौबीस। हर बराबर करोगे बारह से ऊपर नीचे गुणा, बारह पंचे साठ और सत्रह सतहत्तर बटे चौबीस लिखा हुआ है, और ऑफ नौ लिखा हुआ है, यानी कि ये नौ हो गया। अब देखो <clears throat> ये कितना हो गया, तीन तिया नौ, तीन अठे चौबीस, यानी कि सतहत्तर गुणे तीन लिखा हुआ है, यानी दो सौ इकतीस बटे आठ लिखा हुआ है। अब अगर ए की वैल्यू इतनी है तो आठ ए की वैल्यू इसमें आठ से गुणा हो जाएगा, आठ आठ कट गया, आपका आंसर दो सौ इकतीस हो गया। लगा समय। अगर आप थोड़ा सा कैलकुलेशन स्पीड बढ़ा ले रहे हो, कोई भी कैलकुलेशन का क्वेश्चन हो, मतलब simplification का तीस से पैंतीस सेकंड मैक्स टू मैक्स इतना लगेगा। और अगर आप एक्सट्रीम लेवल पे थोड़ी सी मेहनत मतलब एफर्ट और लोगों से ज़्यादा डाल रहे हो तो कोई भी simplification का क्वेश्चन बीस सेकंड बाईस सेकंड में हो ही जाना है। बस आपकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी होनी चाहिए। वो कैसे होगी, आपको खुद को एफर्ट मतलब इतना ज़्यादा परेशान कर देना, इतना रगड़ देना है कि वो अपने आप हो जाएगी। कोई ट्रिक जो ये पूछते रहते हो कैलकुलेशन ट्रिक की वीडियो बनाओ, हज़ार वीडियो पड़ी हैं, जाके देख लो हज़ारों, और बताओ आपने इससे पहले नहीं देखी कैलकुलेशन ट्रिक की वीडियो, बहुत सारी वीडियोस देखी लेकिन आपका कुछ नहीं हुआ, आगे भी कुछ नहीं होगा अगर आप खुद को रगड़ोगे नहीं। अगर रगड़ोगे तो अपने आप बढ़ जाएगी, नहीं रगड़ोगे हज़ार पाँच हज़ार दस हज़ार वीडियो जैसे डेली आती रहेंगी, और उनको क्या करना, उनके व्यूज़ आ रहे हैं, आपको बस वीडियोज़ देखनी है। ये भी simplification का ही है। अब देखो मैंने क्या आपको बताया था कि भैया अगर nine minus four root five है, nine plus four root five है, आप ऐसे देख लिया करो, नाइन का स्क्वायर कितना हो गया एट्टी वन, फोर रूट फाइव का स्क्वायर कितना हो गया एट्टी, इसको घटाओगे कितना आएगा एक। अगर आपको कहीं ऐसा दिया जाए ए माइनस रूट बी और A square minus B square या ए स्क्वायर माइनस बी बराबर एक दिया जाए, मतलब इसका स्क्वायर करो और इस वाले टर्म का माइनस के बाद जो रूट के मतलब ऐसे लिखा हुआ है, अगर इसका स्क्वायर करने पर मतलब दोनों का स्क्वायर करने पर उसका अंतर एक आ रहा है, तो इसका चिन्ह बदल के ऊपर लिख दो, यानी ये लिखा हुआ है nine plus four root five का स्क्वायर ऊपर, और ऐसे इसका भी चिन्ह बदल के ऊपर लिख दो, यहाँ पे nine plus four root five है तो ऊपर nine minus four root five का स्क्वायर लिख लो। अब इधर लिखा हुआ ए प्लस बी का स्क्वायर, इधर लिखा हुआ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, दोनों जोड़ेंगे तो two times of A square plus B square, यानी कि नौ का स्क्वायर इक्यासी, चार रूट पाँच का स्क्वायर अस्सी, अस्सी इक्यासी एक सौ इकसठ दूना तीन सौ बाईस आपका आंसर हो गया। देखिएगा ये प्रश्न देख के आपको लग रहा होगा कि इसमें कुछ यूनिक सा होगा, लेकिन कुछ नहीं है। आप या तो A plus B plus C plus, मतलब देखो A plus B plus C का होल क्यूब का फार्मूला जानो या तो, अदरवाइज अगर फार्मूला नहीं भी पता तो भी हम करेंगे। कैसे, देखो आपको ए बराबर दिख रहा है, ए बराबर जो लिखा हुआ है उसको सॉल्व करो। जीरो पॉइंट वन का cube zero point zero zero one plus zero point two का cube zero point zero zero eight जुड़ेगा, यानी ये जीरो पॉइंट जीरो जीरो नाइन हो जाएगा, और plus zero point zero two seven जुड़ेगा, यानी कि ये टोटल बन जाएगा ए बराबर जीरो पॉइंट जीरो थ्री सिक्स। ये तीनों जुड़ गए, प्लस ये कितना लिखा हुआ है थ्री टाइम्स ऑफ पाँच सोलह इक्कीस सत्ताईस अड़तालीस, अड़तालीस यानी कि zero point zero four eight लिखा हुआ है, और plus zero point zero three six है यानी कि ये टू टाइम्स हो जाएगा, यानी कि ये लिखा हुआ है zero point zero seven two plus three times of zero point zero four eight यानी कि Zero point one four four, जोड़ दो, चार दो छः, सात चार ग्यारह, एक दो सौ सोलह, जीरो पॉइंट टू वन सिक्स, यानी ऊपर की वैल्यू हो गई zero point two one six, लिख लो यहाँ पे जीरो पॉइंट टू वन सिक्स। अब नीचे देखो जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर जीरो पॉइंट, अरे एक का स्क्वायर कितना हो गया एक, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, नौ चार तेरह एक चौदह, यानी कि जीरो पॉइंट वन फोर हो गया, प्लस चार छः दस और बारह बाईस, यानी कि जीरो पॉइंट टू टू हो गया। दोनों को जोड़ोगे कितना आएगा जीरो पॉइंट थ्री सिक्स। अगर जीरो पॉइंट थ्री सिक्स से जीरो पॉइंट टू वन सिक्स में डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, क्योंकि छत्तीस छक्के दो सौ सोलह होता है। अब अगर ए बराबर जीरो पॉइंट सिक्स है तो साठ ए बराबर कितना हो जाएगा, साठ से इधर गुणा तो साठ ए बराबर हो जाएगा छः गुणे छः यानी कि छत्तीस। काम खत्म हो गया, ठीक है। और वैसे मैं फार्मूला भी बता दे रहा हूँ कि भैया ए क्यूब मतलब A plus B plus C का होल क्यूब का फार्मूला होता है three times of A plus B, B plus C, C plus A, ये फार्मूला होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये फार्मूला क्या कहता है, three times of A plus B, B plus C, C plus A, ये होता है, ठीक है। ये प्रश्न देखिएगा, यहाँ पे भी इवेल्युएट ही करना है। अभी आप यहाँ पे आपको ब्रैकेट भी दिख रहा है, ऑफ भी दिख रहा है, डिवीजन भी दिख रहा है, सारे दिख रहे हैं। तो सबसे पहले ब्रैकेट में आओगे, अगर 9 से 6.3 में डिवाइड करोगे तो 0.7 आएगा, 0.75 में मल्टीप्लाई करोगे 3.5 आ जाएगा, और प्लस सात गुणे जीरो पॉइंट पाँच, तीन दशमलव पाँच इधर भी लिखा हुआ, ये माइनस है, पैंतालीस माइनस ये ये कट गया आपका आंसर 45, क्योंकि देखो इसकी वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट फाइव, इसकी प्लस थ्री पॉइंट फाइव, दोनों कट गए, बच्चा 45। ये देख लो इसमें क्या था, कुछ नहीं, आपको bracket of division multiplication addition and subtraction लगा देना है। आप ब्रैकेट में आए सबसे पहले यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सबसे छोटा वाला है, तो बहत्तर और चौंतीस कितना हो गया, एक सौ छः हो गया, डिवाइडेड बाई दो यानी कि तिरपन हो गया, यानी इतने की वैल्यू लिखी हुई है तिरपन, ये तिरपन प्लस लिखा हुआ है। अब इधर सॉल्व कर लो, पचहत्तर में पंद्रह से डिवाइड करोगे पाँच, पाँच प्लस छः ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, तिरपन बाईस पूछा गया, पचहत्तर हो जाएगा। अच्छा, कहीं पे आपको बहुत छोटी छोटी प्रॉब्लम होती है, आप एक दूसरे से पूछने लग जाते हो, कोशिश कर लिया करो, एक बार दिमाग को फोर्स भी करा करो कि ये क्वेश्चन क्यों नहीं हो रहा है, एक बार लगाने, अगर आप अपना टाइम नहीं डिवोट कर रहे हो तो दूसरे का टाइम कैसे ले सकते हो यार। आपके लिए आप एक बार प्रयास करते हो, नहीं हुआ तुरंत ग्रुप में, तुरंत किसी को, ऐसे कभी सीख पाओगे? उसने सोल्यूशन दिया, आपने नोट कर लिया, ऐसे हो पाएगा? आप कम से कम दो तीन बार गलतियां तो देखो, गलतियां तो करो, कुछ गलती जब समझ में आ जाएगी कि भैया मैं यहाँ, देखो आपको एक बार करोगे नहीं होगा, दोबारा करा नहीं हुआ, तिबारा किया नहीं हुआ, मान लो हो जाता है तो, तो बहुत बढ़िया है। अगर नहीं होता मान लो तिबारा भी, तो आप किसी को भेजोगे, वो सोल्यूशन भेजेगा आपको, फिर आपकी गलती पता चलेगी। अगर गलतियां अपनी पता चलने लग जाए तो उससे बेहतर ये नहीं होता। देखो आपको ये याद होना चाहिए कि अगर आपको कोई एक दिन भूख लगी है, कोई खाना दे देता है, तो उससे क्या आपका दस दिन का हो जाएगा, या दस दिन आपको भूख मरना हो, या पूरी ज़िंदगी के लिए हो जाएगा? नहीं, एक दिन का खाना देने से आप पूरी ज़िंदगी भूखे मर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई खाना बनाना और पैसे कमाना सिखा दे कि आप आटा कमा सकते हैं, आटे आप खरीद सकते हो, उतना पैसा कमा सकते हो और बनाना आता है, तो आप डेली खाना बना सकते हो। तो आप उस पर विश्वास करो, ना कि इंस्टेंट प्रॉफिट पे।
ये प्रश्न देखो, कहा गया इसकी वैल्यू निकालनी है। अब वैल्यू निकालनी है, बोर्ड मास लगाओ। बोर्ड मास में सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट देख लिया करो। स्मॉल ब्रैकेट में सबसे पहले डिवीजन देखो, डिवीजन कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे 10 में 2 से डिवाइड करोगे 5 गुणे 3 लिखा हुआ यानी कि ये 15 हो गया। बयालीस माइनस चालीस दो हो गया, 2 में 15 जुड़ेगा 17, यानी इसकी वैल्यू पूरे ब्रैकेट की 17 हो गई। यहाँ पे लिखा हुआ प्लस सात, देखो, लेकिन ये देखो करली ब्रैकेट के बाहर है, तो आपको ये पता होना चाहिए करली ब्रैकेट के बाहर है यानी 17 किस में जुड़ेगा, 35। करली ब्रैकेट में कौन है, केवल इतना, तो करली ब्रैकेट में हो गया पैंतीस प्लस सत्रह, पैंतीस सत्रह बावन, बावन। अब देखो बावन का 3 गुना, केवल बावन पे इंटू है ना कि 7 पे, नहीं 3 टाइम्स ऑफ बावन, बावन तिया एक सौ छप्पन, इसमें जुड़ेगा 7 यानी कि एक सौ तिरसठ हो जाएगा, और एक सौ तिरसठ में क्या जोड़ना है, 4, एक सौ सड़सठ हो जाएगा। समझ आया? फिर से समझ लो, 10 में 2 से डिवाइड करेंगे पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह बयालीस में जुड़ेगा कितना हो जाएगा सत्तावन, सत्तावन। अब देखो सत्तावन में से 40 घटेगा सत्रह, सत्रह पैंतीस बावन, बावन तिया एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन सात, एक सौ तिरसठ और चार, एक सौ सड़सठ। ये भी simplification ही है। अब simplification है तो आपको ये ऐसे लिखे रहने हैं, रहने देना है, जहाँ पे हर दिख रहा है उसको सॉल्व करना है। लिखा क्या हुआ हर में, तेईस बटे ये root two plus root three plus root six है। आप एक काम करो, रूट देखो यहाँ पे माइनस रूट सिक्स है, यानी कि ये माइनस रूट, इसको एक टर्म मानो, इसको बी मानो, यानी ए प्लस बी दिया गया है, ए माइनस बी से ऊपर नीचे गुणा कर दो, यानी कि root two plus root three minus root six से ऊपर नीचे गुणा करोगे तो नीचे A plus B into A minus B यानी A square minus B square, root six का स्क्वायर सिक्स, और ऊपर गुणा हुआ है root two plus root three minus root six से, काम खत्म। अब देखो ये लिखा हुआ है तेईस बटे तेईस into root two plus root three minus root six divided by root two plus root three का स्क्वायर, ए स्क्वायर दो प्लस बी स्क्वायर तीन, दो तीन पाँच हो जाएगा, प्लस टू ए बी यानी two root six minus six, पाँच प्लस दो रूट छः माइनस छः यानी ये हो गया दो रूट छः माइनस वन। ठीक है, अब दो रूट छः प्लस वन से ऊपर नीचे गुणा कर दो, दो रूट छः प्लस वन से ऊपर नीचे गुणा करोगे तो आपको पता है A plus B A minus B नीचे है, तो दो रूट छः का स्क्वायर यानी कि चौबीस में से एक घटेगा तेईस, तेईस तेईस कट गया, यानी आपका बचा root two plus root three minus root six into two root six plus one. अब इसी को सॉल्व करो, सॉल्व करो तो root two into two root six यानी कि टू रूट ट्वेल्व यानी कि फोर रूट थ्री हो गया, plus root two plus root three into two root six यानी कि सिक्स रूट टू हो गया, प्लस अरे टू रूट एटीन है six root two plus root three into one root three minus two root six into six root six यानी कि ट्वेल्व और माइनस रूट सिक्स ये लिखा हुआ है। अब इसको सॉल्व करो तो चार रूट तीन प्लस रूट तीन पाँच रूट तीन हो गया, plus root two plus six root two seven root two और ये माइनस रूट सिक्स और माइनस बारह, यही तो लिखा हुआ है। अब ये किस में से घटाना है, देखो आप ध्यान दीजिए, आप देखिए इसमें से घटाना है ये टर्म, इसमें से घटाना है ये वाला टर्म। आपको दिख रहा है कि अगर ये घटेगा पूरा तो इतना पूरा इतने से कट जाएगा, और माइनस ऑलरेडी लगा हुआ है, माइनस माइनस बारह है यानी कि माइनस माइनस बारह यानी कि प्लस बारह हो जाएगा। समझ आ रहा है? आप देखिए इतने की वैल्यू आपको पता चल गई इस वाले की पाँच रूट तीन प्लस सात रूट दो माइनस रूट छः और प्लस सॉरी माइनस बारह, ठीक है। अब अगर माइनस यहाँ पे देखिए आगे लगा हुआ है, यानी ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा प्लस, माइनस पाँच रूट तीन, ये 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 सब कट जाएंगे, आपका आंसर बारह बचेगा। चलो दस पंद्रह सेकंड में ये भी करते हैं। आपको सबसे पहले ऑफ देखना है, डिवीजन मल्टीप्लाई वो आपको पता ही चल गया। अब आप ऑफ देखोगे, ऑफ यहाँ पे खतरनाक जगह लगा हुआ है, ग्यारह सत्तर सतहत्तर तीन अस्सी बटे ग्यारह इधर लिखा हुआ है, ऑफ लिखा हुआ है आठ पंचे चालीस चार चौवालीस बटे पाँच, ग्यारह चौको चौवालीस पाँच सोलह में अस्सी, यानी सोलह चौको चौंसठ ये लिखा हुआ है। डिवाइडेड बाई सात एकम सात पाँच बारह बटे सात ये लिखा हुआ है। बारह बटे सात में चौंसठ से डिवाइड करना है, यानी सात बटे बारह से गुणा कर दो। सात बटे बारह से गुणा करोगे चार तीन बारह, चार सोलह चौंसठ, यानी कि सोलह सत्ते एक सौ बारह बटे तीन लिखा हुआ है। एक सौ बारह बटे तीन माइनस चार यानी कि ये कितना लिखा हुआ है एक सौ आठ बटे तीन, एक सौ आठ बटे तीन छत्तीस हो गया, छत्तीस का स्क्वायर बारह सौ छियानवे, यानी इतना लिखा हुआ है बारह सौ छियानवे, ठीक है। अब इधर देखो ये लिखा हुआ पाँच सही चार बटे नौ यानी कि उनचास बटे नौ लिखा हुआ है, डिवाइडेड बाई ये कितना लिखा हुआ है ग्यारह बटे चार माइनस तेरह बटे छः, सॉल्व करोगे हर बारह बनाओगे ग्यारह तिया तैंतीस और यहाँ पे दो से गुणा छब्बीस यानी सात बटे बारह लिखा हुआ, सात बटे बारह का स्क्वायर यानी उनचास बटे एक सौ चौवालीस, उनचास बटे एक सौ चौवालीस से डिवाइड करना है यानी एक सौ चौवालीस बटे उनचास से गुणा कर दो, गुणा करोगे तो ये उनचास उनचास कट गया, नौ से एक कटेगा सोलह, सोलह में डिवाइड करना है बारह सौ छियानवे से डिवाइड कर दो, ये लिखा हुआ सोलह बटे बारह सौ छियानवे, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह एक सोलह, यानी आपका आंसर एक बटे इक्यासी हो गया। कुछ था इस प्रश्न में नहीं, काम खत्म। यक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। अब आपको अगर इसका मतलब पंद्रह छः सौ पच्चीस का क्यूब रूट क्या होता है ये नहीं पता तो आप धस जाओ, आपको कुछ नहीं आएगा। फिर ये चीज़ें पता होनी चाहिए अभी तक। अगर आप इस इनिशियल डेज में हो तो अगर नहीं पता चलेगा, लेकिन अगर आप एक साल तैयारी कर चुके हो ये नहीं पता कि ये पच्चीस होता है तो आप ख़त्म हो। यानी पच्चीस माइनस रूट एक्स बराबर चार दिया गया, यानी पच्चीस माइनस चार इक्कीस बराबर रूट एक्स हो गया, यानी एक्स बराबर कितना हो गया, स्क्वायर कर दोगे तो चार सौ इकतालीस। और मेरी बातों का अगर बुरा लग रहा है तो बुरा अपनी पढ़ाई मतलब पढ़ाई पे वो डिवोट करना, ये नहीं कि बुरा लग गया तो अब हम पढ़ेंगे नहीं, ये नहीं। अगर बुरा लग रहा है तो बहुत अच्छी बात है, उसको बुरा लगना चाहिए। अगर नहीं लग रहा है तो आप या तो आपको आता है या तो आप न ले हो, दो चीज़ होगी तभी आपको बुरा नहीं लगेगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना अगर, और अगर मान लो आपकी आपको अभी भी मतलब आप इनिशियल डेज में हो, ये वीडियो देख रहे हो, आपकी तैयारी का भी इनिशियल फेज चल रहा है, तो आप प्लेबैक स्पीड घटा लेना, ठीक है, क्योंकि मैं आपका टाइम नहीं किल करना चाहता, बहुत कीमती समय बारह अप्रैल तक है आपके पास। चलो सबसे पहले बारह सेकंड में आप सभी को करना है, चलो करो। आपको पता है कि ब्रैकेट कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट, पचास में से बीस घटेगा तीस, तीस का तीन गुना नब्बे, ये नब्बे लिखा हुआ है। एक सौ अड़सठ में चार से डिवाइड करोगे बयालीस, प्लस दो माइनस ग्यारह दूना बाईस, बयालीस दो चौवालीस, चौवालीस में से बाईस घटेगा बाईस, बाईस नब्बे में जुड़ेगा एक सौ बारह, एक सौ बारह में सत्ताईस जुड़ेगा एक सौ उनतालीस, आपका आंसर। बोलो लगा दस सेकंड से ज़्यादा नहीं। देखो कहा गया x is equal to two plus root three, तो इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। आप कई बार क्या गधों की तरह टू प्लस रूट थ्री इसमें x की जगह पे पुट करके सॉल्व करने लग जाते हो, लेकिन वो है आपकी क्या बेवकूफ़ी। क्यों बेवकूफ़ी है ये भी जान लो। देखो आपको दिख रहा है एक्स पावर फोर को एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, माइनस ये प्लस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर को फोर एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख, फोर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल। अब ये हो गया A square plus B square minus two A B, यानी minus two times of x square into four x लिखेंगे तो माइनस एट एक्स क्यूब आ जाएगा। यानी आपका लिखा है A square plus B square minus two A B, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी लिखा हुआ है x square minus four x का होल स्क्वायर। एक्स कॉमन ले लो, यानी एक्स स्क्वायर बाहर आ जाएगा, ये बचेगा कितना, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर। अब वैल्यू पुट कर दोगे आसानी से हो जाएगा। एक्स कितना है, टू प्लस रूट थ्री, इसका स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है, इंटू एक्स माइनस फोर कितना हो जाएगा, two plus root three minus four, यानी रूट थ्री माइनस टू का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। ये देखिए root three plus two root three minus two, दोनों पे पावर दो लगा है, यानी कि A plus B into A minus B, A square minus B square, root three का स्क्वायर तीन माइनस दो का स्क्वायर चार, तीन माइनस चार एक का स्क्वायर मतलब माइनस एक का स्क्वायर एक हो गया। और अगर आप ऐसे करते तो आपको पता नहीं कितना समय लग जाता। अच्छा, आप ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ पे एक्स क्यूब कॉमन ले लेते, एक्स क्यूब कॉमन लेते कितना बचता है, एक्स माइनस एट बचता, ठीक है, प्लस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर बचता। अब आप यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेते, एक्स स्क्वायर कॉमन लेते तो ये बचता है x into x minus eight plus sixteen. अब फिर सॉल्व कर सकते थे, लेकिन उससे ज़्यादा टाइम लगता, तो ये भी टाइम थोड़ा बच सकता था अगर आपके दिमाग में ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला ना आता तो। देखो लाइन कोष्टक की हम बात कर रहे थे कि लाइन ब्रैकेट कहीं दिख रहा है, आज दिख गया। सबसे पहले ब्रैकेट में जाएंगे, सबसे पहले लाइन ब्रैकेट अट्ठारह तेरह इकतीस में से अट्ठारह घटेगा माइनस तेरह, माइनस तेरह पच्चीस के आगे, पच्चीस में से माइनस तेरह घटाना यानी पच्चीस प्लस तेरह अड़तीस हो जाएगा, अड़तीस बयालीस में से घटेगा चार, चार दो सौ पच्चीस में से घटेगा दो सौ इक्कीस, काम खत्म। और अगर कोई कहता है मैं आपको simplification पढ़ा रहा हूँ तो वो मूर्ख बना रहा है। simplification पढ़ाने वाली चीज़ नहीं, करवाने वाली चीज़ है। और जितनी तेज़ मैं करूँगा, अगर आपका दिमाग उतनी तेज़ काम कर रहा है, इसका मतलब आपकी स्पीड मेंटेन हो गई। अब आप कई बार कहोगे कि मेरी स्पीड इतनी नहीं है, नहीं है तो बनाओ उतनी स्पीड, क्योंकि आप प्लेबैक स्पीड धीरे करो, वीडियो पॉज करो, मुझसे पहले सॉल्व करने की कोशिश करो, या कंटिन्यू करके प्लेबैक स्पीड 1.25 कर लेना, मुझसे पहले कोशिश कर, करो सॉल्व करने की पहली बार में, या डेढ़ कर लेना प्लेबैक स्पीड। अब जब धीरे धीरे टाइम घटाना है तो 1.25 कर लेना, 1 कर लेना, 0.75 भी कर लेना, मुझसे जल्दी भी करना 0.5 करके, क्योंकि मुझे यहाँ समझाना पड़ रहा है और आपको समझाना नहीं, आपको खुद करना है, तो आपकी स्पीड मुझसे ज़्यादा हो जाएगी अपने आप, ठीक है। चलिए, और हो जाएगी अगर आपकी स्पीड अभी कम लग रही है आपको, आप बिल्कुल बुरा मत फील करिए, आपने प्रैक्टिस नहीं करी, जिस दिन प्रैक्टिस कर लोगे अपने आप हो जाएगी। देखो ये प्रश्न देखो, सबसे पहले क्या करना होता है, ब्रैकेट, ब्रैकेट में डिवीजन, डिवीजन यहाँ पे दिख रहा है चौबीस में चार से डिवाइड करेंगे छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह में से दो दूनी चार घटेगा दस, दस दो बारह, बारह का तीन गुना छत्तीस। अब ये लिखा हुआ बहत्तर माइनस छत्तीस धन आठ, ये तो लिखा हुआ है बहत्तर माइनस छत्तीस धन आठ। अब देखो एक बार हमने कहीं गलती कर दी, फिर से देख लेते हैं। देखो चौबीस में चार से डिवाइड करा छः, छः तिया अट्ठारह, ये अट्ठारह लिखा हुआ है, माइनस दो दूनी चार, अट्ठारह में से चार घटेगा चौदह, चौदह प्लस दो सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, ये अड़तालीस है इसकी वैल्यू, ठीक है। तो लिखा हुआ बहत्तर माइनस अड़तालीस धन आठ, तो बहत्तर आठ अस्सी में से अड़तालीस घटेगा बत्तीस, समझ आ गया। तो आपको क्या करना था, चौबीस में चार से डिवाइड करना था, छः तिया अट्ठारह, ये अट्ठारह हो गया, दो दूनी चार, माइनस लगा हुआ है दो प्लस अठारह चार अठारह दो बीस में से चार घटेगा सोलह, सोलह के इंटू तीन लिखा हुआ था, यानी सोलह तिया अड़तालीस, इसकी वैल्यू हो गया अड़तालीस, माइनस आगे लगा है बहत्तर और पीछे प्लस लगा के आठ।
अच्छा मान लो आपको देखो बहत्तर माइनस अड़तालीस धन आठ लिखा हुआ था, अब इसमें कुछ लोग कहेंगे ट्रिक लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हो। देखो माइनस अड़तालीस प्लस आठ यानी कि अड़तालीस माइनस आठ चालीस, चालीस माइनस का है तो यानी बहत्तर माइनस चालीस बत्तीस हो गया, तो आपको ज़्यादा मतलब हल्की कैलकुलेशन पड़ेगी। चलो इस प्रश्न को भी गिरा दो। सबसे पहले ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आठ में से एक घटेगा सात, सात तीन में से घटेगा माइनस चार, माइनस चार यहाँ पे माइनस ऑलरेडी लगा हुआ है यानी प्लस चार बनेगा। अब देखो प्लस चार, अच्छा पहले ऐसे लगा रहे, ये प्लस फोर हो गया, प्लस फोर और यहाँ पे माइनस माइनस फोर यानी कि ये भी प्लस फोर हो गया। ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस में एक सौ इक्कीस से भाग हो गया यानी एक, यानी ये लिखा हुआ एक प्लस फोर प्लस फोर यानी कि इसकी वैल्यू हो गई नौ, पूरे की वैल्यू हो गई नौ, नौ दस में से घटेगा एक, फिर से समझ लो क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजिंग है। देखो आठ में से एक घटेगा सात, अब देखो सात के बाद करली ब्रैकेट आता है, करली ब्रैकेट में लिखा है तीन माइनस सात यानी कि इसकी वैल्यू हो गई minus four, curly bracket open होगा लेकिन यहाँ पे आगे माइनस लगा हुआ है यानी ये प्लस में ओपन होगा। अब देखो ये देखो ये अपने आप में इंडिपेंडेंट है माइनस फोर, इसके आगे माइनस लगा हुआ है यानी ये प्लस फोर, यहाँ पे कितना लिखा हुआ है एक सौ इक्कीस डिवाइडेड बाई ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, ये प्लस फोर हो ही हो गया। एक सौ इक्कीस से एक सौ इक्कीस में डिवाइड करेंगे एक, एक प्लस चार प्लस चार यानी कि ये कितना हो गया चार चार आठ एक नौ, यानी इतने की वैल्यू हो गई नौ, दस में से घटेगा एक आंसर। और आप लोग जो ये आपके अंदर टेंडेंसी बन गई है कि बड़ा सा लाइन, जैसे ये इतनी बड़ी लाइन दिखी आपको लगा भाई साहब क्या कठिन प्रश्न है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता यार। कुछ भी देखो simplification है, आपको आपके दिमाग में ये होना चाहिए गुणा भाग, अगर गुणा भाग आपको आता है यानी multiplication subtraction addition and division आता है तो उसमें क्या ही है यार, बस गुणा भाग अगर नहीं आता तब तो दिक्कत होनी है, ठीक है, तब टाइम लग जाएगा। अब देखो यहाँ पे आपको सबसे पहले मैंने क्या बताया, ब्रैकेट देखा करो, ब्रैकेट यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है। अब ब्रैकेट में तीनों ब्रैकेट अलग अलग हैं तो तीनों के सामने ये जो साइन लगा वो छोड़ के बाकी सॉल्व कर लो। देखो यहाँ चार पंचे बीस, बीस अट्ठारह में से कटेगा माइनस दो, इस ब्रैकेट की वैल्यू होगी। इस ब्रैकेट में आओगे आपको पता है पहले डिवाइड करेंगे, दो में दस से डिवाइड करेंगे एक बटे पाँच, एक बटे पाँच का पाँच में गुणा होगा एक और तीन जुड़ेगा चार, यानी कि इसकी वैल्यू हो गई चार, ये ब्रैकेट की वैल्यू हो गई चार। यहाँ पे आओगे सबसे पहले डिवीजन, सोलह में से चार का डिवाइड करेंगे चार, चार और ये नौ तीन बारह, बारह में से चार घटेगा आठ और दस अट्ठारह, इसकी वैल्यू हो गई अट्ठारह। जो साइन लगा था वो लगा दो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे गुणे चार दूनी आठ, लेकिन माइनस का आठ आएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस दो है, तो ये माइनस आठ हो गया और अट्ठारह आगे लिखा हुआ यानी अट्ठारह माइनस आठ आपका आंसर दस हो गया। देखो x के लिए सॉल्व करना है, अब आप सीधे सीधे जो सॉल्व करना है, कहा गया x अगर 10 से छोटा हो तो इसकी वैल्यू क्या होगी। देखो आपको दिया गया 132 डिवाइडेड बाई 12 गुणे x, 132 में 12 से डिवाइड करोगे 11 और इंटू एक्स ग्यारह एक्स लिखा हुआ है, माइनस नौ लिखा हुआ है और बराबर एक लगा है यानी इसका इधर गुणा कर दो तो ये लिखा है पच्चीस माइनस चौबीस प्लस एक्स स्क्वायर, ये तो लिखा हुआ है यानी एक्स स्क्वायर प्लस वन यानी कि ग्यारह एक्स माइनस नौ बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन, सबको इधर ले आओ, यानी लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस दस बराबर जीरो, दस के दो ऐसे फैक्टर जोड़ने पे ग्यारह है, दस और एक यानी एक्स स्क्वायर माइनस दस x minus x plus ten is equal to zero. यहाँ पे एक्स कॉमन ले लो, एक्स माइनस टेन बचेगा, यहाँ पे माइनस वन कॉमन ले लो, एक्स माइनस टेन बचेगा, एक्स माइनस टेन से डिवाइड करोगे एक्स माइनस वन बराबर जीरो यानी एक्स बराबर एक। और एक्स बराबर दस भी हो सकता है लेकिन एक्स बराबर दस आपको लेना नहीं है, क्यों? क्योंकि एक्स दस से छोटा या ऐसा दिया गया है।
कहा गया अगर one fifth of one fourth of a number, यानी कि one fifth of one fourth of मतलब into of a number n बराबर पैंतीस, तो आपसे कहा गया seven eighth of that number यानी सेवन बाई एट एन की वैल्यू निकालनी है। अब देखो सेवन बाई एट एन निकालना है, पाँच से पहले इधर गुणा कर दो, यानी वन बाई फोर एन बराबर हो गया पैंतीस गुणे पाँच एक सौ पचहत्तर। तो आपको सात बटे आठ चाहिए, यानी सात बटे दो से गुणा कर दो, सात बटे दो से इधर भी गुणा कर दो, यानी लिखा हुआ एक सौ पचहत्तर बटे एक सौ पचहत्तर गुणे सात बटे दो, सात बटे दो से गुणा करोगे सात से ऊपर और चार दूनी आठ यानी सात बटे आठ एन आ जाएगा। अब एक सौ पचहत्तर में सात से गुणा करना है, आपके दिमाग में नहीं आ रहा। अट्ठारह सत्ते कितना होता है एक सौ छब्बीस, यानी बारह सौ साठ में से पैंतीस घटाने है, लिखा हुआ बारह सौ पच्चीस बटे दो, डिवाइड करोगे छः सौ बारह पॉइंट पाँच आ जाएगा। अगर आप ऐसे नहीं देखो मैंने क्या किया, मैंने कहा भैया एक सौ सत्रह में अगर एक सौ पचहत्तर में सात से गुणा करना है मेरे लिए मतलब हालत ख़राब हो रही है, ठीक है। आप ऐसे कर सकते थे एक सौ पचहत्तर को पच्चीस गुणे सात लिख सकते थे, और पच्चीस गुणे सात गुणे सात यानी सात सत्ता उनचास, पच्चीस गुणे उनचास कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे पचास बारह सौ पचास होता था, पच्चीस गुणे उनचास यानी पच्चीस कम यानी बारह सौ पच्चीस हो गया। एक ये तरीका था। दूसरा तरीका सात से आप एक सौ अस्सी में गुणा करते हैं, अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस यानी बारह सौ साठ हो जाता, लेकिन आपको पता है एक सौ अस्सी से एक सौ पचहत्तर पाँच कम है यानी सात पच्चीस पैंतीस घटा देते, तो आपका आंसर ऐसे भी बारह सौ पच्चीस हो जाता। करने की मेथड आपको पता होनी चाहिए कैसे करना है, बाकी आप कर लेंगे। यहाँ पे कोई भी ट्रिक आपके दिमाग में जो ट्रिक आती है वही चेप दो, ऐसा जरूरी नहीं कि यही आपके दिमाग में है। आपके दिमाग में ऐसा भी आ सकता है कि एक सौ पचहत्तर का तीन दशमलव पाँच गुना करना है, ऐसा भी दिमाग में आ सकता है, बिल्कुल कर सकते हो। देखो तीन दशमलव पाँच गुना, तो एक सौ पचहत्तर का तीन दशमलव पाँच गुना अगर करना है तो एक सौ पचहत्तर का तीन गुना पाँच सौ पच्चीस हो गया, दशमलव पाँच गुना यानी कि जीरो दशमलव एट सेवन फाइव मतलब सतासी पॉइंट पाँच और जोड़ दो तो पाँच सात बारह, दो आठ दस ग्यारह, छः दशमलव पाँच आपका ऐसे भी। हालांकि ये प्रश्न मैं Algebra में करवा चुका हूँ, लेकिन फिर से देखो कहा गया root x plus one upon root x की वैल्यू क्या होगी, simplification का भी है। तो आप क्या काम कर सकते हो, रूट एक्स का मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा x plus one upon root x, value put कर दो तो एक्स प्लस वन यानी कि रूट टू प्लस टू आएगा, रूट टू कॉमन ले लो यानी root two into root two plus one. मैं इस वजह से शॉर्ट ऐसे बोल बोल के करवा रहा हूँ, आधी चीज़ें लिख नहीं रहा हूँ कि आपका दिमाग काम करे। डिवाइडेड बाई एक्स की वैल्यू है root two plus one, one plus root two या रूट टू प्लस, आपको पता है ये रूट ए लिखा हुआ है, ये ए लिखा हुआ है, तो डिवाइड करोगे तो रूट लग जाएगा बस और कुछ नहीं, यानी कि ये लिखा हुआ है root two times of under root में रूट टू प्लस वन। अब रूट टू का अंदर गुणा कर दो यानी अंडर रूट में बचेगा two root two plus two, ये तो बचेगा, अरे टू से मल्टीप्लाई होगा two root two plus two बचेगा, ठीक है, यानी ये बचेगा अंडर रूट में ये two times of root two की value one point four one four, उसमें वन जुड़ जाएगा यानी two point four one four हो जाएगा, यानी दो से गुणा होगा यानी ये अंडर रूट में eight point oh sorry four point eight something बन जाएगा, four point eight something something. अब आपको पता है बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी होता है, ये चार दशमलव आठ है यानी बाईस से थोड़ा कम यानी कि टू पॉइंट वन इक्कीस के आसपास हो जाएगा, इक्कीस दशमलव नौ सात तीन यानी two point one nine seven three हो जाएगा। देखो आपको पता है बाईस का स्क्वायर, ये टू पॉइंट टू का स्क्वायर करोगे तो फोर पॉइंट एट फोर समथिंग आएगा। यहाँ पे आप देख रहे हो एट टू एट आ रहा है, तो इससे तो कम है, यानी टू पॉइंट टू के स्क्वायर से मतलब इसकी वैल्यू टू पॉइंट टू से तो कम होगी, यानी आपका कम होगी, तो एक ही ऑप्शन है जिसमें टू पॉइंट टू से थोड़ा कम है। देखो फोर पॉइंट एट फोर से फोर पॉइंट एट टू एट बहुत कम कम है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न देख लो, कहा गया एक संख्या और इसके एक तिहाई के बीच का डिफरेंस। अच्छा एक बताओ, एक संख्या अपने आप में कितनी होती है? तीन तिहाई, उसमें से एक तिहाई घटा दिया गया यानी दो तिहाई बची, दो बट्टे तीन संख्या का दिया गया दो सौ अट्ठाईस, ठीक है। दो से काटोगे तो ग्यारह और चार एक सौ चौदह आ जाएगा, यानी संख्या कितनी होगी? तीन गुणे एक सौ चौदह यानी तीन सौ बयालीस। अब कहा गया इसका बीस परसेंट, बीस परसेंट बोले तो एक बटे पाँचवा हिस्सा होता है। पाँच से अगर तीन सौ चालीस में डिवाइड करते हैं तो अड़सठ, और दो में डिवाइड करोगे दशमलव चार यानी अड़सठ दशमलव चार आपका आंसर। ये भी प्रश्न देख लो, one fifth of one third, sorry one fifth of three eighth of one third. देखो one fifth of three eighth of one third, इस संख्या का निकालना है किसका? ग्यारह सात सौ साठ का। इसमें कुछ था तीन तीन कट गया, तीन पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि जीरो कट जाएगा, चार से डिवाइड करेंगे, चार दूनी आठ, तीन चार नौ छत्तीस, चार चौको सोलह। ये प्रश्न मैंने Algebra में करवाया है हालांकि, लेकिन फिर से करवा दे रहा हूँ। देखो आपको क्या काम करना है, चार बटे ये कितना लिखा हो, root three plus root two plus one, ठीक है, root three plus root two minus one से ऊपर नीचे गुणा कर दो, कर दे रहे हैं, root three plus root two minus one से गुणा करने में क्या जाता है, तो ये इसका स्क्वायर बन जाएगा और माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यानी ये लिखा हुआ four times of root three plus root two minus one divided by A plus B का whole square, A square three plus root two का स्क्वायर टू, तीन दो पाँच प्लस दो रूट छः, तो पाँच प्लस दो रूट छः माइनस एक यानी कि चार प्लस दो रूट छः बच रहा है। दो से डिवाइड कर दो, यानी ये दो कट गया, ये दो बचा और ये दो बचा, यानी ये बचा है two times of root three plus root two minus one divided by two plus root six. अब रूट सिक्स माइनस टू से ऊपर नीचे गुणा कर दो, रूट सिक्स माइनस टू से गुणा करोगे तो ये रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स माइनस टू यानी कि ये फोर बचेगा, ये तो सॉरी सिक्स माइनस फोर यानी कि ये टू बचेगा, रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स, टू का स्क्वायर फोर, तो सिक्स माइनस फोर टू बचेगा, टू टू कट गया। अब मल्टीप्लाई कर दो, यानी आपका बचा root three into root six यानी रूट एट्टीन यानी three root two minus two root three plus two root three, क्यों रूट बारह दो रूट तीन होता है, और minus two root two minus root six plus two. अब आप two root three two root three काट दो, three root two minus two root two यानी कि root two minus root six plus two, ये आपकी वैल्यू आ गई। अब देखो ये वैल्यू आने के बाद आप एक काम करो, इसको मिटा दो। इसको मिटाने के बाद आपको देखना है, इससे तुलना करनी है, ये बराबर समथिंग दिया गया है, क्या दिया गया है इसके बराबर, इसके बराबर आपको दिया गया है, देखिएगा क्या दिया गया है, इसके बराबर आपको क्या दिया गया, ये दिया गया है A plus B root two plus C root three minus D root six. अब आप देखो रूट सिक्स का गुणांक देखिए यहाँ पे रूट सिक्स का गुणांक डी है, यहाँ पे वन है, यानी डी बराबर एक आ गया। आपको एक चीज़ और दिख रहा होगा, कांस्टेंट टर्म यहाँ पे ए है, यहाँ पे दो है, मतलब कांस्टेंट टर्म कहने का मतलब जिसमें कोई रूट वाली वैल्यू नहीं है, यानी रेशनल नंबर कौन सी है, तो ए बराबर दो, ए बराबर दो आ गया। और आपको एक चीज़ और दिख रहा होगा कि रूट टू का गुणांक यहाँ पे बी है, यहाँ पे वन है, यानी बी बराबर एक हो गया। गुणांक बोले तो फैक्टर, वो कोफिशिएंट, ठीक है। और रूट थ्री यहाँ पे इसका कोफिशिएंट सी है, यहाँ पे जीरो है, तो सी की वैल्यू जीरो हो गई। अब सबको जोड़ना है तो दो एक तीन एक चार आपका आंसर हो जाएगा। देखो मैंने आपको बताया कि simplification में कितना भी बड़ा प्रश्न हो वो होता बड़ा आसान है। अब यहाँ पे मान लो आपको दे दिया जाए ए के पावर समथिंग बराबर ए के पावर समथिंग, देखो पावर जिसके लगी है यानी कि जो बेस है वो बराबर है, तो बेस बराबर है यानी आप घातों की तुलना कर लो, यानी पावर्स का सबका प्रोडक्ट ले लो पावर, क्योंकि ए के पावर बी के पावर सी के पावर डी बराबर होता है ए के पावर बी सी डी, तो ऐसे तीन के power two x plus three के power minus three by four, यानी कि ये लिखा हुआ है three times of two x plus three के पावर मतलब into minus three by four. अब ये ऐसा ना समझिएगा कि थ्री के पावर लगा है, ये इस जो टू बाई थ्री का होल क्यूब आएगा उसके पावर लगा है, नहीं तो आप कहो कि ए के पावर बी के पावर सी बराबर ए के ए बी सी होता है, नहीं। अगर मान लो पाँच के पावर ये दिया गया है, पाँच के पावर ए के पावर बी के पावर सी के पावर ऐसा, तब आप कह सकते हो कि ये पाँच के पावर ए के पावर बी के पावर सी मतलब होता है पाँच के पावर ए बी सी, ऐसा होता है। समझ आ गया। तो यहाँ पे टू बाई थ्री के पावर थ्री के power two x plus three के power minus three by four लगा था, इस वजह से ऐसा हुआ। और इधर भी ऐसे कर दो, यानी two by three times of three x plus seven times of minus six by four five, यानी माइनस आ गया सिक्स बाई फाइव आ गया, ठीक है, सिक्स बाई फाइव आ गया। अब देखो माइनस माइनस तो कट गया भाई साहब, ठीक है, थ्री से सिक्स कट के टू दे देगा, ठीक है। अब आपका जो आया उसको सॉल्व कर लो, यानी ये लिख रहा है तीन बटे चार times of two x plus three इधर लिख रहा है, और इधर लिख रहा है दो दूनी चार बटे पंद्रह three x plus seven. Solve कर लो, सॉल्व करो धड़ाधड़, सॉल्व करोगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई पंद्रह या पैंतालीस का गुणा करोगे तो नाइन्टी एक्स प्लस एक सौ पैंतीस आ जाएगा। इधर चार चौको सोलह का गुणा करोगे अड़तालीस एक्स प्लस सोलह सत्ते एक सौ बारह आ जाएगा। अड़तालीस में से घटेगा बयालीस एक्स बराबर एक सौ बारह माइनस एक सौ पैंतीस, ये कितना हो जाएगा माइनस तेईस। अब यहाँ पे बयालीस एक्स की वैल्यू रख दो, बयालीस एक्स माइनस तेईस है यानी अंडर रूट में टू माइनस माइनस तेईस यानी टू प्लस तेईस, तेईस दो पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल पाँच। अगले प्रश्न में कहा गया है कि if x is the square of the number when two by five of this one मतलब is divided by this one then value of eighty one x. आपसे कहा गया एक्स जो है वो इसका जो भी संख्या प्राप्त होती है उसको स्क्वायर करने पे जो प्राप्त संख्या है उसके बराबर है, तो आपको एट्टी वन एक्स की वैल्यू निकालनी है। आपको सबसे पहले इसको सॉल्व करना है, फिर इसको डिवाइड करना है ग्यारह सही एक बटे चार से, फिर उसके बाद जो वैल्यू आएगी उसको इक्यासी से गुणा, उसका स्क्वायर करके इक्यासी से गुणा करके वैल्यू बतानी है। ध्यान दीजिएगा, आपको सबसे पहले ब्रैकेट, फिर ऑफ, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, ये पता ही होगा। तो ये दो बटे पाँच ऑफ ऑफ सबसे पहले करना है, ऑफ करेंगे तो कौन सा दो बटे पाँच गुणे चार छक्के चौबीस एक पच्चीस बटे चार लिखा हुआ है, ठीक है। पाँच पच्चीस पच्चीस दो से दो, यानी पाँच बटे दो डिवाइडेड बाई तीन बटे सात लिखा हुआ है। तीन बटे सात डिवाइडेड मतलब गुणे सात बटे तीन कर लो, यानी पैंतीस बटे छः लिखा हुआ है। पैंतीस बटे छः ऑफ यानी इंटू सात ही कम सात दो नौ बटे सात लिखा हुआ है, सात से कटा है पाँच, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, यानी पंद्रह बटे दो लिखा हुआ है, राइट। पंद्रह बटे दो में डिवाइड करना है चौवालीस एक पैंतालीस बटे चार से, यानी चार बटे पैंतालीस से गुणा कर दो, दो से ये कटा पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया, यानी दो बटे तीन इसकी वैल्यू हो गई। अब दो बटे तीन का स्क्वायर जो है वो एक्स के बराबर है, यानी एक्स की वैल्यू हो गई फोर बाई नाइन, एक्स की वैल्यू फोर बाई नाइन। हमें निकालना कितना है एट्टी वन एक्स, यानी कि eighty one into four by nine, nine nine जा एट्टी वन और नाइन इंटू फोर कितना हो गया थर्टी सिक्स। चलो सिंप्लीफाई कर लो। लाइन ब्रैकेट आठ तीन ग्यारह, अट्ठारह में से घटेगा सात, सात चौदह में से घटेगा सात, सात सोलह में से घटेगा नौ, नौ पच्चीस में से घटेगा सोलह। हालांकि ये प्रश्न मैंने Algebra में करवाया था, बट फिर भी देख लो। देखो इक्कीस पावर रूट एक्स प्लस बीस पावर रूट एक्स बराबर उनतीस पावर रूट एक्स है। आपको तुरंत याद आना चाहिए इक्कीस का स्क्वायर प्लस बीस का स्क्वायर बराबर होता है उनतीस का स्क्वायर है। ट्रिपलेट बनाते हैं तो तुलना कर दो तो इक्कीस के पावर यहाँ पे रूट एक्स, मतलब देखिए सेम पैटर्न पे लिखा हुआ है, तो रू मतलब पावर की तुलना करोगे तो root x is equal to two आ जाएगा, या एक्स बराबर दोनों पक्षों का स्क्वायर करोगे तो एक्स बराबर फोर। चलो एक क्वेश्चन आराम से कर लेते हैं। सबसे पहले ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे सोलह में से पाँच घटेगा, देखो आठ आठ सोलह में से पाँच घटेगा ग्यारह, फिर मिडिल ब्रैकेट आठ माइनस ग्यारह माइनस तीन, माइनस तीन, अब देखो ये माइनस के आगे माइनस लगाओ यानी प्लस तीन, पाँच आठ तेरह माइनस आठ और प्लस दस, तेरह में से माइनस तेरह प्लस तीन ये कितना हो गया, या ऐसे सोचो दस तीन तेरह प्लस का माइनस का एक कट गया, ये आठ बचा, आठ में से आठ घटेगा जीरो। ये भी simplification ही है। देखो अट्ठारह परसेंट ऑफ पंद्रह परसेंट ऑफ पच्चीस बटे नौ ऑफ अड़तीस सौ, अट्ठारह परसेंट कितना हो जाएगा अट्ठारह बटे सौ यानी नौ बटे पचास, पंद्रह परसेंट तीन बटे बीस होता है, पच्चीस बटे नौ सीधे लिख लो, गुणे अड़तीस सौ लिखना है सीधे लिख लो वो भी। अब आपको यही सॉल्व करना है। सॉल्व नौ नौ कट गया, पच्चीस से पचास दो हो गया, ये ये कट गया, दो दूनी चार से कटेगा, चार नवाई छत्तीस, चार पच्चीस पंचानवे तिया कितना होता है तीन गुणे नब्बे दो सौ सत्तर और पंद्रह और जोड़ दो दो सौ पचासी। ये प्रश्न हमने ऑलरेडी कर लिया। आठ तीन ग्यारह, अगर अट्ठारह में से घटेगा तो सात देगा, सात चौदह में से घटेगा सात, सात सोलह में से घटेगा नौ, नौ पच्चीस में से घटेगा सोलह। कहा गया कि sixty eight is twenty five percent of which of the number, number अगर एन हो उसका पच्चीस परसेंट यानी एक चौथाई अड़सठ के बराबर है, तो संख्या कितनी हो जाएगी अड़सठ गुणे चार, सत्तर का चार गुना दो सौ अस्सी, चूँकि सत्तर से अड़सठ दो कम है यानी कि दो, चार दूनी आठ घटा देंगे, आठ किस में से कटेगा, दो सौ अस्सी में से, यानी दो सौ बहत्तर। अदरवाइज दो सौ चालीस बत्तीस दो सौ बहत्तर आपको पता है। अगर आपको कोई ऐसा क्वेश्चन दिख रहा है जो आपको लग रहा है मैं नहीं करा रहा हूँ और Number System का है, मतलब उसका simplification का है, तो वो Number System या Algebra में ऑलरेडी हो चुका होगा, इस वजह से छोड़ रहा हूँ। आपको इसको सॉल्व करना है। आपको सबसे पहले ब्रेकेट देखना है, स्मॉल ब्रेकेट जहाँ दिखेगा वहीं टूट पड़ोगे। ये लिखा हुआ है दो सही तीन बटे चार, यानी कि चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे चार और माइनस ग्यारह बटे बारह, ग्यारह बटे चार माइनस ग्यारह बटे बारह, हर बराबर करोगे इधर भी बारह आएगा लेकिन तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस माइनस ग्यारह बाईस बटे बारह, यानी कि ग्यारह बटे छः लिखा हुआ है। ग्यारह बटे छः, छः में से घटाओगे यानी छः माइनस ग्यारह बटे छः, यानी छत्तीस माइनस ग्यारह बटे छः यानी पच्चीस बटे छः। पच्चीस बटे छः से डिवाइड करना है आठ तिया चौबीस एक पच्चीस बटे आठ में, यानी पच्चीस बटे आठ में डिवाइड करना है पच्चीस बटे छः से या छः बटे पच्चीस से गुणा कर दो, पच्चीस पच्चीस कट गया छः बटे आठ यानी कि तीन बटे चार, तीन बटे चार घटाना किससे, एक सही तीन बटे चार में से, यानी एक प्लस तीन बटे चार माइनस तीन बटे चार, एक सही तीन बटे चार को एक प्लस तीन बटे चार, ये कट गया आंसर एक। देखो इस तरह का भी एक प्रश्न करवा दे रहा हूँ, और अगर छोड़ा होगा कोई क्वेश्चन तो वो इसी हिसाब से कर लेना। हालांकि मैं एक भी प्रश्न छोड़ने की मतलब कोशिश कर रहा हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन हो जाए। कहा गया कि by adding three and five in numerator and denominator of a fraction, यानी कि एक भिन्न के अंश और हर में क्रमशः तीन और पाँच जोड़ने पे भिन्न दो बटे तीन बन जाती है। और कहा गया if one and three are subtracted and added from the numerator and in the denominator respectively it becomes two by five, यानी कि तब ये दो बटे पाँच हो जाती है। आपको फ्रैक्शन बताना है। देखो आप बेसिक तरीका है कि आप मान लो ए बटे बी भिन्न है, ठीक है। अब पहला केस आओ, कहा गया कि अगर अंश में तीन ऐड किया जाता है और हर में पाँच ऐड किया जाता है तो ये दो बटे तीन बन जाती है, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरे केस में कहा गया कि भिन्न जो लिखी है यानी ए बटे बी, उसमें अगर एक घटा दिया जाए अंश में से और हर में तीन जोड़ दिया जाए तो ये दो बटे पाँच बन जाती है, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है कि भिन्न क्या है, अब इसी को सॉल्व करना है और आपको ए बाई बी की वैल्यू निकालनी है। तो अगर इधर सॉल्व करोगे तो ये देगा थ्री ए प्लस नाइन बराबर टू बी प्लस टेन, यानी आप कह सकते हो three A minus two B is equal to one, ठीक है। अगर इधर सॉल्व करोगे तो five A minus five is equal to two B plus six दिया गया है, यानी आप कह सकते हो five A minus two B is equal to eleven. अब दोनों को घटा दो, फाइव ए में से five A minus two B में से three A minus two B घटाओगे तो कितना आ जाएगा, टू ए बराबर कितना आ जाएगा दस, यानी ए बराबर पाँच, यानी भिन्न का अंश तो पाँच होगा, तो किसी और में दिख नहीं रहा, काम खत्म हो गया। अब अगर आपको पूरी भिन्न ही चाहिए तो पाँच यहाँ पे रख लो, यानी पंद्रह माइनस एक बराबर टू बी, यानी कि टू बी बराबर चौदह, यानी बी बराबर सात, तो ए की वैल्यू पाँच, बी की वैल्यू सात, तो पाँच बटे सात आपकी भिन्न हो जाएगी, क्योंकि हमने शुरुआत में ही ए बाई बी मानी थी। एक तो बेसिक तरीका हो गया। अदरवाइज आपको क्या करना है, ऑप्शन देखना है। ऑप्शन देखो, आपसे कहा गया कि अंश में तीन जोड़िए, हर में पाँच, तो ये नौ बटे बारह बच रही है। नौ बटे बारह को यहाँ से तीन से काट देंगे, तीन तीन नौ, तीन चौको बारह, तीन बटे चार आ रही है, जबकि दो बटे तीन आना चाहिए, ये भिन्न खत्म हो गई। दूसरे ऑप्शन पे आएंगे पाँच बटे सात, अंश में तीन जोड़ो आठ, नीचे बारह, चार दूनी आठ, चार तिया बारह। पहला जो चीज़ कहा गया वो तो सेटिस्फाई हो रहा है, दो बटे तीन आना चाहिए, आ रहा है। अब आपसे कहा गया कि अंश में से एक घटाओ, पाँच में से एक घटेगा चार, और हर में तीन जोड़ दो, हर में तीन जोड़ोगे सात तीन दस, ये चार बटे दस दो बटे पाँच के बराबर होगा, तो ये भी देखो सेटिस्फाई हो रहा है, कहा गया दो बटे पाँच होना चाहिए, ये भी सेटिस्फाई हो गया, और दोनों केसेस सेटिस्फाई, तो यही आंसर हो गया।
ये सब प्रश्न मैंने Algebra में करवा दिए, हालांकि बताया दे रहा हूँ कि ये स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है जिसके रूट्स अगर अल्फा और बीटा हो तो उनका सम ऑफ रूट्स होता है माइनस ऑफ एक्स का कोफिशिएंट यानी कि माइनस ऑफ माइनस बी यानी कि बी बाई ए, और इनका प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होता है constant terms upon x square का कोफिशिएंट यानी कि सी बाई ए। अब आपसे कहा गया one upon alpha plus one upon beta, हर बराबर करोगे तो ये हो जाएगा alpha plus beta upon alpha beta, यानी दोनों को डिवाइड करना है, ए कट जाएगा बी बाई सी आंसर हो जाएगा। देखो सिंप्लीफाई करने को कह दिया गया, आप देखिए one point twelve point five को ए मानिए, सेवन पॉइंट फाइव को बी, तो A cube plus B cube upon A square plus B square minus A B दिया गया है। आपको बताइए A cube plus B cube क्या होता है, A plus B into A square plus B square minus A B, तो कट जाएगा A square plus B square minus A B, यानी आपका बचेगा बारह पॉइंट पाँच प्लस सात पॉइंट पाँच यानी कि बीस। सिंप्लीफाई करने को दिया गया। सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट एक बटे चार माइनस एक बटे पाँच, आप कहेंगे एक बटे बीस हो गया। एक बटे बीस किस में से घटाना है, पाँच बटे चार में से, पाँच बटे चार में से अगर एक बटे बीस घटाना है, यहाँ पे पाँच से ऊपर नीचे गुणा करो, पच्चीस बटे बीस माइनस एक बटे बीस, चौबीस बटे बीस यानी कि छः बटे पाँच आ रहा है। ठीक है, अब छः बटे पाँच का एक बटे दो गुना यानी तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच किस में से घटाना है, पाँच दूनी दस से ग्यारह बटे पाँच में से, ग्यारह बटे पाँच में से तीन बटे पाँच घटाओगे आठ बटे पाँच। अब आठ बटे पाँच से डिवाइड किस में करना है, पाँचों को बीस चार चौबीस बटे पाँच में, चौबीस बटे पाँच में किससे डिवाइड करना है, आठ बटे पाँच से, यानी गुणा कर दो पाँच बटे आठ से, पाँच पाँच कट गया, आठ से चौबीस में डिवाइड करेंगे तीन आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न देख लो, कहा गया वैल्यू फाइंड करनी है इसकी। अब आप सबसे पहले ब्रैकेट में जाओगे, ब्रैकेट में सबसे पहले क्या देखोगे, ऑफ, ऑफ किसके साथ लिखा है, ब्रैकेट के साथ। तो पच्चीस और पैंतीस कितना हो जाएगा, साठ, साठ का तीन बटे दो गुना यानी कि नब्बे, नब्बे से घटाना है बारह से तीन बटे चार, तो नब्बे से बारह घटाओ तो यह कितना हो जाएगा अठहत्तर, अठहत्तर में से एक घटाओ सतहत्तर, सही एक बटे चार इसकी वैल्यू हो गई। और इसमें डिवाइड करना है तीन सौ नौ में, तीन सौ नौ में अगर डिवाइड करना है तो सतहत्तर चौको कितना हो जाएगा, चार गुणे सत्तर, तीन सौ, दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी में अट्ठाईस जोड़ोगे तीन सौ आठ और एक तीन सौ नौ बटे चार, ये तीन सौ नौ में तीन सौ नौ बटे चार से डिवाइड करना है, यानी तीन सौ नौ बटे चार, तीन सौ नौ तीन सौ नौ कट गया, चार ऊपर चला जाके आंसर चार। अगला टॉपिक क्या होना चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी ये प्रश्न देख लो, इवेल्युएट करना है। सबसे पहले ब्रैकेट में जाओगे, सात में सात से डिवाइड करोगे एक प्लस सात आठ, आठ सात में जो गुणा होगा छप्पन, सात तिरसठ, यानी तिरसठ लिखा हुआ है, प्लस सात में सात से डिवाइड करेंगे एक, चौंसठ आंसर। दिख रहा है भयंकर सा सोल्यूशन पिद्दी सा आएगा। देखो आपको सबसे पहले ऑफ देखना होता है, तो ऑफ अगर आप देखें चार तिया बारह बटे चार ऑफ, ओ चार तिया बारह एक तेरह बटे चार ऑफ आठ बटे तेरह, सॉल्व कर लो तेरह बटे चार ऑफ आठ बटे तेरह, तेरह तेरह कट गया, चार दूनी आठ, यानी इसकी वैल्यू हो गई दो, दो से चार बटे पाँच में डिवाइड करेंगे दो बटे पाँच आ जाएगा, यानी आपके इतने की वैल्यू हो गई दो बटे पाँच माइनस। अब इसको सॉल्व कर लो, एक बटे पाँच माइनस एक बटे आठ, यानी कि हो जाएगा आठ माइनस पाँच तीन बटे चालीस, और नीचे बचेगा तेरह बटे चालीस, यानी कि तीन बटे चालीस तेरह बटे चालीस, यानी तीन बटे तेरह बचेगा। और इसको गुणा करना है छब्बीस बटे पाँच में और प्लस पाँच बटे छः लिखा हुआ, तेरह दूना छब्बीस यानी छः बटे पाँच, तो ये लिखा हुआ है दो बटे पाँच माइनस छः बटे पाँच, यानी कि हो जाएगा माइनस चार बटे पाँच, यानी माइनस चार बटे पाँच प्लस पाँच बटे छः, तो प्लस पाँच बटे छः आगे लगा लो, यानी ये हो जाएगा पाँच बटे छः माइनस चार बटे चार, पचास पच्चीस माइनस चौबीस, एक बटे छः पंचे तीस आंसर हो गया।
कहा गया इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने में क्या है, आप ब्रैकेट में होगा तीन पच्चीस पंद्रह, अट्ठारह में से घटेगा तीन, आठ नौ बहत्तर, तीन पचहत्तर, आठ तिरासी में से पचहत्तर घटेगा आठ, आठ से आठ सौ में डिवाइड करेंगे सौ, सौ में से सतहत्तर घटेगा तेईस। देखो ये प्रश्न हालांकि मैंने Algebra में करवाया, फिर भी देख लो। देखो x बराबर इतना दिया गया, अब टू को इस साइड ले आओ तो यानी x माइनस टू बराबर क्यूब रूट फाइव मिलेगा। दोनों बच्चों का क्यूब कर दोगे तो x माइनस टू का क्यूब बराबर पाँच आ जाएगा। ब्रैकेट ओपन करते तो हो गया एक्स क्यूब माइनस दो का क्यूब आठ माइनस थ्री ए बी यानी कि six x into x minus two यानी six x square plus twelve x बराबर पाँच दिया गया। यानी आप कह सकते हो एक्स क्यूब बराबर हो गया six x square plus eight minus twelve x plus five, यानी एक्स क्यूब बराबर हो गया कितना हो गया, हाँ ये हो गया six x square minus twelve x plus thirty. ठीक है, अब आपसे पूछा गया था x cube minus six x square plus twelve x minus twelve, यहाँ पे प्लस इक्वल टू की जगह पे माइनस होगा। अब देखो एक्स क्यूब बराबर अगर इतना है तो यानी एक्स क्यूब की जगह पे हम लिख सकते हैं six x cube minus twelve x plus thirteen, यानी six x cube six x cube cut जाएगा, six x square sorry six x square six x square cut जाएगा, ट्वेल्व एक्स माइनस का प्लस का कट गया, तेरह में से बारह घटेगा, एक आंसर आ जाएगा। देख लो कहा गया इसको सॉल्व करना है तो एक बटे पाँच में एक बटे पाँच से डिवाइड करोगे एक का एक बटे पाँच में गुणा होगा एक बटे पाँच डिवाइडेड बाई एक बटे पाँच का एक बटे पाँच यानी एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस से अगर एक बटे पाँच में डिवाइड करना तो एक बटे पाँच गुणे पच्चीस लिख लेंगे यानी ये पाँच हो जाएगा, तो पाँच पाँच का गुणा यानी एक बटे पच्चीस इसकी वैल्यू हो गई। माइनस पाँच चौको बीस एक इक्कीस बटे पाँच और इसमें डिवाइड करना है एक बटे एक सौ पाँच से, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, एक बटे पाँच इंटू एक बटे पाँच, एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस जीरो। देख लो सात बटे आठ माइनस पाँच बटे चार, दो से गुणा करोगे दस बटे आठ आएगा, सात बटे आठ माइनस दस माइनस तीन बटे आठ, माइनस तीन बटे आठ में माइनस एक बटे पाँच से गुणा करोगे यानी कि तीन बटे चालीस हो जाएगा, तीन बटे चालीस चार बटे पाँच प्लस में लिखा है, आठ से ऊपर नीचे गुणा आठ चौको बत्तीस बटे चालीस प्लस तीन बटे चालीस पैंतीस बटे चालीस हो जाएगा, और गुणे एक बटे पाँच लिखा हुआ, पाँच से कटेगा सात यानी ये सात बटे चालीस लिखा हुआ, इतने पूरे की वैल्यू सात बटे चालीस, तैंतीस बटे चालीस में जोड़ेंगे हर बराबर तैंतीस सात चालीस बटे चालीस यानी एक आंसर। ये सब प्रश्न मैंने Algebra में करवा दिया है, फिर भी देखो अगर आपको x square minus sixteen x plus six निकालना है तो आप एक बार एक्स निकालो, एक्स बराबर कितना हो जाएगा a square plus b square minus two a b यानी कि तीन प्लस पाँच आठ और माइनस दो रूट पंद्रह, फिर स्क्वायर करोगे तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा चौंसठ माइनस साठ, चौंसठ प्लस साठ एक सौ चौबीस और माइनस टू ए बी यानी कि चार अट्ठे बत्तीस रूट पंद्रह, वैल्यू रख दो तो हो गया एक सौ चौबीस माइनस बत्तीस रूट पंद्रह माइनस सोलह एक्स माइनस एक सौ अट्ठाईस प्लस बत्तीस रूट पंद्रह और प्लस छः, ये ये कट गया एक सौ चौबीस माइनस एक सौ अट्ठाईस माइनस चार प्लस पाँच प्लस छः यानी कि माइनस चार प्लस छः प्लस दो हो जाएगा।
ऐसा प्रश्न देखिए मैंने बताया था कि x plus one by x बराबर रूट थ्री Algebra में करवाया है, Algebra का प्रश्न है। हालांकि यहाँ पे फिर से बता दे रहा हूँ कि अगर x plus one by x बराबर रूट थ्री तो आपको याद रखना है एक्स पावर सिक्स बराबर माइनस वन होता है। तो माइनस वन प्लस वन खत्म, ये माइनस वन हो गया, ये प्लस वन हो गया, खत्म। देखिएगा शायद ये लास्ट क्वेश्चन होगा या लास्ट सेकेंड होगा। देखिए आपको सबसे पहले ब्रैकेट में जाना है, ब्रैकेट में अठहत्तर डिवाइडेड बाई तीन सही एक बटे तीन, यानी अठहत्तर डिवाइडेड बाई तीन तीन नौ एक दस बटे तीन। अब दस बटे तीन आपको पता चल गया तो गुणे लिखो, दस बटे तीन था, तीन बटे दस कर दो, दो पंचे दस, दो उनतालीस, उनतालीस तीन एक सौ सत्रह बटे पाँच। अब देखो इसकी वैल्यू हो गई एक सौ सत्रह बटे पाँच, सीधे लिख लो, आगे माइनस लगाओ, सात में एक बटे चौदह मल्टीप्लाई करना है, यानी चौदह गुणा कर दो, यानी अट्ठानवे लिखा हुआ है, प्लस तीन पचे पंद्रह, पंद्रह में पंद्रह से डिवाइड करोगे एक, इतना लिखा हुआ है। अट्ठानवे एक निन्यानवे, निन्यानवे में से ये कितना लिखा हुआ है, देखो तेईस सही दो बटे पाँच लिखा हुआ है, ठीक है। तेईस घटाओगे तो ये कितना आ जाएगा, अरे निन्यानवे में से तेईस घटाओगे छिहत्तर, छिहत्तर में से एक और कम कर दो पचहत्तर, और एक में से दो बटे पाँच घटाओगे तीन बटे पाँच, पचहत्तर सही तीन बटे पाँच में अगर पचहत्तर सही तीन बटे पाँच से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर एक हो जाएगा। देख रहे हो रेशियो का प्रश्न है, लेकिन फिर भी करवा दे रहा हूँ। कहा कि और रेशियो भी करवाना है, ठीक है। तो रेशियो एंड प्रोपोर्शन मैं सोच रहा हूँ उसका दस पंद्रह मिनट की वीडियो बनेगी, दस बार मतलब पच्चीस पच्चीस के आसपास क्वेश्चन है, तो ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, जब कहोगे कहोगे वो भी करवा दूंगा, ठीक है। इसके बाद का टॉपिक क्या होना चाहिए, चाहे एवरेज कह लो चाहे डी आई कर लो, कोई सा एक करवाना है, और परसेंटेज वो तो आप कर ही लेंगे, मतलब करवा दूंगा वो भी, तो वो भी ज़्यादा समय नहीं, आप लिख दीजिएगा कौन सा सीरियल ऑर्डर होना चाहिए, सारे लोगों को लिख देना है। कहा कि आठ पेन और तीन पेंसिल उतने की ही पड़ती है, यानी आठ पेन प्लस तीन पेंसिल उतने की पड़ती है जितने की तीन पेन और नौ पेंसिल पड़ती हैं। तो आपसे कहा गया पेन और पेंसिल के कॉस्ट का रेशियो क्या होगा, तो आप अगर इसको इधर ले जाओगे यानी ये लिख जाएगा आठ माइनस तीन यानी पाँच पेन बराबर नौ माइनस तीन यानी कि छः पेंसिल, पाँच पेन बराबर छः पेंसिल, यानी आप कह सकते हो कि पेंसिल वो पेन अपॉन पेंसिल बराबर हो जाएगा छः बट्टे पाँच, यही पूछा गया था। तो ये थे क्वेश्चंस जो आपको करने थे simplification में। I hope सारे क्वेश्चन मैंने कवर कर दिए। अगर एक आध क्वेश्चन छूट गया हो तो वो Algebra या Number System में चेक कर लीजिएगा, उधर मिल जाएगा। बाकी पीडीएफ जो बना पाए प्लीज़ भाई टेलीग्राम पे भेज देना, टेलीग्राम आईडी आपको दिख रही होगी। अगर आपको कोई पर्सनल डाउट है इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम आईडी भी दिख रही होगी। और चैनल पर नए होना सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक शेयर कर लेना, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है वो क्या करेंगे, वो बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। बाकी टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाना। Bye bye, take care, love you all.